हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करता हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। फ्रेंड, ये वीवो का y16 है जिसमें frp lock लग गया है। तो आप देख सकते हैं इसमें frp lock लग गया है, मतलब Google Account lock लग गया है। क्योंकि जब हम लोग यहाँ से आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे जीमेल आईडी सेंड करने बोलता है जो हम लोग को नहीं मालूम है। तो आज मैं आपको बताऊंगा इसका Google Account bypass कैसे करते हैं। तो मेरे वीडियो को देखते रहिए एंड तक, लास्ट तक। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज सेलेक्ट किया हुआ है, यहाँ स्टार्ट पे टैप करेंगे। अब यहाँ इंडिया पे टिक किया हुआ है, यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। अब यहाँ सबसे नीचे वाले बॉक्स पे टिक करेंगे तो सभी पे टिक हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट कर देंगे। अब यहाँ पर वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट करने बोल रहा है। फ्रेंड, अगर आपके घर में कोई दूसरा फ़ोन है तो इसमें हॉटस्पॉट स्टार्ट करें और इस फ़ोन से एक वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट कर ले ताकि इस फ़ोन पे इंटरनेट चालू रहे। अगर आपके घर में कोई दूसरा फ़ोन नहीं है तो आप इस फ़ोन में सिम कार्ड लगा के भी नेट चला सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पर एक वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट कर रहे हैं। अब ये वाईफाई नेटवर्क का जो password है हम लोग डाल दे रहे हैं। आप जो वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट कीजिएगा आप उसका password डाल के वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर हम लोग password डाल दिए हैं। अब हम लोग कनेक्ट पे टैप कर देंगे। अब यहाँ पर वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट हो रहा है, थोड़ा सा वेट करेंगे। कनेक्ट हो गया और यहाँ से ऑटोमेटिक आगे भी बढ़ गया है। तो यहाँ पर एक दो मिनट लगेगा अगला ऑप्शन आने में, तब तक हम लोग को वेट करना है। तो फ्रेंड, आपको मेरा वीडियो देखने में कैसा लग रहा है कमेंट्स में टाइप करके जरूर बताइएगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए नए आए हैं और आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि जब भी मैं ऐसे नए वीडियो लेकर आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन जो आपको सबसे पहले मिल जाए। फ्रेंड, इसके अलावा मेरे चैनल पर आपको मोबाइल से जुड़े बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे। वीडियो को देखने के लिए आपको मेरे चैनल पेज पर जाना होगा, वहाँ पर आपको मिलेगा प्ले लिस्ट। प्ले लिस्ट में जाए आपको बहुत सारे मॉडल के बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे। वीडियो को देखें और अपने फ़ोन का प्रॉब्लम सॉल्व करें। थोड़ी देर के बाद यहाँ पे इस तरह से आ जाएगा, यहाँ लिखा हुआ डाउन कॉपी, इस पर हम टैप कर देंगे। अब यहाँ थोड़ा सा वेट करेंगे, वेट करेंगे। अब यहाँ पे पैटर्न लॉक डालने बोल रहा है। फ्रेंड, यहाँ पे वही पैटर्न लॉक डालने बोल रहा है जो इस फोन में लास्ट टाइम यूज होता है। देखिए ऊपर में लिखा है वेरीफाई पैटर्न। तो फ्रेंड, अगर आपको अपने फ़ोन का पुराना लॉक पता है तो यहाँ पे ड्रॉ करें, आपका फ़ोन यहीं से आगे खुल जाएगा। पर वो पैटर्न लॉक मुझे पता नहीं है और दूसरा कोई पैटर्न लॉक डाल के जब हम लोग इसे unlock करने की कोशिश करते हैं तो वह रॉन्ग पैटर्न लिख के आता है। तो क्या करेंगे, देखिए यहाँ नीचे लिखा है use my Google account insta, इस पर हम लोग टैप कर देंगे। अब यहाँ भी थोड़ा सा वेट करेंगे, वेट करेंगे। अब यहाँ पे जीमेल आईडी सेंड करने बोल रहा है। फ्रेंड, यहाँ पर वही जीमेल आईडी सेंड करने बोल रहा है जो इस फोन में लास्ट टाइम यूज होता है। देखिए ऊपर में लिखा है वेरीफाई योर Account. अगर आपको जीमेल आईडी password पता है दोस्तों तो यहाँ पे डाले, लॉगिन करें, आपका फ़ोन यहीं से आगे खुल जाएगा। पर वो जीमेल आईडी password मुझे पता नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पर लॉक का सिंबल बना हुआ है, मतलब इसमें frp lock है। और जब हम लोग नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ से आगे नहीं बढ़ेगा। तो चलिए आज मैं इसका Google Account bypass करके आपको दिखाता हूँ। उसके लिए अब हम लोग को बैक आ जाना है और बैक आएंगे, पूरे स्टार्ट मेनू में आ जाएंगे जहाँ से हम लोग शुरू किए थे। पूरा स्टार्ट मेनू में आ जाएंगे।
और एक बार, ठीक है, आगे। अब हम लोग क्या करना है, सबसे पहले इस फ़ोन का टॉल बैक को ऑन करने था। तो टॉल बैक को ऑन करने के लिए क्या करना होगा, वॉल्यूम अप बटन और वॉल्यूम डाउन बटन, ये दोनों बटन को हम लोग को एक साथ दबा के रखना है। चलिए दबा देते हैं, थोड़ी देर तक दबाए रखेंगे तो यहाँ पे इस तरह से आ जाएगा। यहाँ लिखा हुआ है टर्न ऑन, इस पर हम लोग टैप करेंगे। फिर से हम लोग एक बार वॉल्यूम अप बटन और डाउन बटन दबाएंगे। तो ये वॉल्यूम अप बटन और डाउन बटन है, दोनों को एक साथ फिर से दबा देंगे। इस बार जैसे ही दबाएंगे हमारे फ़ोन पे टॉल बैक ऑन हो जाएगा। तो देख सकते हैं हमारे फ़ोन पे टॉल बैक ऑन हो चुका है। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ स्क्रीन पे उल्टा एल बनाएंगे। चलिए उल्टा एल बना लेते हैं। नहीं वर्क किया, फिर से एक बार ट्राई करेंगे, उल्टा एल काम कर गया। अब यहाँ देखिए सबसे ऊपर में डबल टैप करेंगे। अब यहाँ पे इस तरह से खुल के आ जाएगा। यहाँ देखिए नीचे में लिखा है यूज वॉइस कमांड, इस पर हम लोग टैप करेंगे। इसके बाद हम लोग इस पर डबल टैप करेंगे और बोलेंगे ओपन Google असिस्टेंट। चलिए डबल टैप करके बोलते हैं ओपन Google असिस्टेंट। तो यहाँ पर Google असिस्टेंट खुल जाएगा। खुल गया। अब यहाँ देखिए नीचे में आपको छोटा सा कीबोर्ड दिख रहा है, इस पर हम लोग टैप करेंगे। उसके बाद डबल टैप करेंगे। अब क्या करेंगे, सबसे पहले इस फ़ोन का टॉल बैक को ऑफ कर लेंगे। तो टॉल बैक को ऑफ करने के लिए क्या करना होगा, वॉल्यूम अप बटन और वॉल्यूम डाउन बटन, ये दोनों बटन को फिर से एक बार दबा के रखे रहेंगे। जैसे दबाएंगे यहाँ पे टॉल बैक ऑफ हो जाएगा। देखिए ऑफ हो चुका है। अब हम लोग को क्या करना है, यहाँ पे लिखना है ओपन सेटिंग। चलिए फटाफट हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं ओपन सेटिंग। ओपन सेटिंग लिखने के बाद सर्च कर देंगे, लिख दिए। अब सर्च कर देंगे, यहाँ थोड़ा सा वेट करेंगे। इस फ़ोन का टच थोड़ा ठीक से काम नहीं कर रहा है, हम लोग ठीक से टैप करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए हमारे फ़ोन का सेटिंग खुल चुका है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे स्लाइड करके नीचे आएंगे। यहाँ देखिए सबसे नीचे में लिखा है अबाउट फ़ोन, इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा इस फ़ोन का मॉडल। देखिए यहाँ पर में लिखा हुआ है डिवाइस नेम vivo Y16 और इस फ़ोन में Android वर्जन अपडेट है 12। और आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, सिंपली एक बार बैक आ जाएंगे। अब क्या करेंगे, अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पर आपको दिखेगा शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी। तो देख सकते हैं यहाँ पर शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी लिखा है, इस पर हम टैप कर देंगे। अब यहाँ पे देखिए नीचे में आपको दिखेगा इजी टच, इस पर टैप कर देंगे। अब इजी टच ऑफ है, इसे हम लोग स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे इजी टच का ऑप्शन खुल जाएगा, इस पर टैप करेंगे तो इस तरह से खुलेगा। ठीक है, अब क्या करेंगे, एक बार बैक आएंगे। यहाँ देखिए नीचे में आपको एसेसिबिलिटी दिखेगा, इस पर हम लोग टैप कर देंगे। अब यहाँ पर ऊपर में आपको दिखेगा एसेसिबिलिटी मेनू, इस पर हम लोग टैप कर देंगे। अब यहाँ लिखा हुआ है एसेसिबिलिटी मेनू शॉर्टकट, इस ऑप्शन को स्टार्ट कर देंगे, अलाउ करेंगे। उसके बाद गेट इट करेंगे तो देखिए यहाँ पर एसेसिबिलिटी मेनू शॉर्टकट का आइकन खुल चुका है। अब क्या करेंगे, हम लोग बैक आएंगे और एक बार और एक बार, ठीक है, सेटिंग में आ गए। अब क्या करेंगे, यहाँ पर स्लाइड करके नीचे जाएंगे। यहाँ सेकंड लास्ट में देखिए लिखा हुआ है सिस्टम, इस पर हम लोग टैप करेंगे। अब यहाँ देखिए लास्ट में लिखा हुआ है फ़ोन क्लोन, इस पर टैप करेंगे। अब यहाँ पर इजी शेयर खुल जाएगा। देखिए यहाँ लिखा हुआ है इजी शेयर। अब यहाँ नीचे बॉक्स में टिक करेंगे, उसके बाद एग्री करेंगे। अब यहाँ पर इस तरह से दिखाने लगेगा। अब क्या करेंगे, इस फ़ोन को साइड कर देंगे। अब हम लोग एक दूसरा फ़ोन लेंगे, कोई भी एक Android फ़ोन ले लेंगे दूसरा। आपके पास कोई भी एक Android फ़ोन है तो ले लें। मेरे पास ये रेडमी का फ़ोन है तो मैं ले लिया हूँ रेडमी का फ़ोन को। अब हम लोग को क्या करना है, ध्यान से देखते रहिए। अब इस फ़ोन में हम लोग प्ले स्टोर को ओपन कर लेंगे। अब हम लोग यहाँ पर दो एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, ठीक है। इसका डिस्प्ले का लाइट जला देते हैं। अब यहाँ इस फ़ोन में दो एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे तो यहाँ सर्च बार में टैप करेंगे और सबसे पहले एप्लीकेशन का नाम लिखेंगे इजी शेयर। चलिए फटाफट हम लोग यहाँ पर लिख लेते हैं इजी शेयर। इजी शेयर लिख के सर्च करेंगे और इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे, मतलब इंस्टॉल कर लेंगे। सर्च कर देंगे। अब यहाँ पे देखिए इजी शेयर का ऐप दिखा रहा है। इस एप्लीकेशन को हम लोग इंस्टॉल करना है तो इंस्टॉल पे टैप कर दिए। अब ये एप्लीकेशन खुद ब खुद डाउनलोड होकर खुद ब खुद इंस्टॉल भी हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर ओपन भी लिख के आएगा, पर हम लोग को ये एप्लीकेशन अभी ओपन नहीं करना है। देखिए इंस्टॉल हो गया है। अब यहाँ ओपन का ऑप्शन आ जाएगा, पर हम लोग को अभी ये एप्लीकेशन ओपन नहीं करना है। देखिए ओपन का ऑप्शन आ गया है, पर हम लोग को ये एप्लीकेशन ओपन नहीं करना है। क्या करेंगे, एक बार बैक आएंगे, फिर से यहाँ सर्च बार में टैप करेंगे और जो पहले से लिखा है उसे कट करके हटा देंगे। अब हम लोग दूसरा एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, एक्टिविटी लॉन्चर। चलिए फटाफट लिख लेते हैं एक्टिविटी लॉन्चर। एक्टिविटी लॉन्चर लिखने के बाद हम लोग सर्च करेंगे और इस एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर लेंगे, मतलब इंस्टॉल कर लेंगे। ठीक है, लिख लिए, अब सर्च कर देंगे। अब यहाँ पर आपको एक्टिविटी लॉन्चर का ऐप शो करेगा ग्रे कलर वाला, इसे हम लोग को इंस्टॉल करना है। चलिए इंस्टॉल पे टैप करके इंस्टॉल कर लेते हैं। अब ये भी एप्लीकेशन डाउनलोड होगा, उसके बाद खुद ब खुद इंस्टॉल हो जाएगा। पर इस एप्लीकेशन को भी हम लोग को ओपन नहीं करना है, तो यहाँ पर ओपन का ऑप्शन आएगा, पर हम लोग को ओपन नहीं करना है। आ गया ओपन का ऑप्शन, पर हम लोग को ओपन नहीं करना है। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ बीच वाले होम की पे टैप करेंगे। ठीक है, अब हम लोग को यहाँ पे इजी शेयर खोजना है। देखिए इजी शेयर मिल गया, इसे हम लोग ओपन कर लेंगे। यहाँ पहले बॉक्स में टिक करेंगे, उसके बाद एग्री करेंगे। अब यहाँ नीचे फ़ोन क्लोन पे टैप करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है दिस इज ऑल डिवाइस. अब इस फ़ोन में आ जाएंगे, डिस्प्ले का लाइट जला लेंगे। अब यहाँ पर दिस इज ऑल डिवाइस लिखा है, इस पर टैप करेंगे, सेट पे टैप करेंगे। उसके बाद यहाँ अलाउ कर देंगे, बैक आएंगे, फिर से सेट पे टैप करेंगे। अब यहाँ पर नीचे आएंगे, यहाँ खोजेंगे इजी शेयर। देखिए इजी शेयर मिल गया, इस पर टैप करेंगे, ऐसे भी अलाउ कर देंगे। एक बार बैक आएंगे और एक बार बैक आएंगे, फिर से यहाँ दिस इज ऑल डिवाइस पे टैप करेंगे, नीचे गेट इट पे टैप करेंगे।
अब यहाँ अलाउ पे टैप करेंगे, यहाँ भी अलाउ पे टैप करते जाएंगे, गेट इट करेंगे, यहाँ वाईफाई ऑन कर लेंगे और डन करेंगे। ठीक है, क्यूआर कोड खुल गया। अब इस फ़ोन में आ जाएंगे। अब इस फ़ोन में हम लोग न्यू डिवाइस ऑन करेंगे। इस फ़ोन में ओल्ड डिवाइस ऑन किए थे, अब इस फ़ोन में न्यू डिवाइस ऑन करेंगे। तो नीचे वाला न्यू डिवाइस है, इस पर टैप कर देंगे। अब यहाँ Android पे टैप करेंगे, उसके बाद गेट इट करेंगे, उसके बाद यहाँ भी अलाउ पे टैप करेंगे, फिर से अलाउ पे टैप करेंगे, उसके बाद यहाँ अलाउ पे टैप करेंगे। यहाँ क्यूआर स्कैनर खुल गया। अब क्या करेंगे, क्यूआर स्कैनर से इस फ़ोन का क्यूआर को स्कैन कर लेंगे। स्कैन कर लिए। अब ये दोनों फ़ोन एक दूसरे से कनेक्ट हो जाएगा। थोड़ा सा यहाँ पर वेट करेंगे हम लोग। यहाँ फिर से सेट लिख रहा है, सेट पे टैप करेंगे, यहाँ भी अलाउ करेंगे, बैक आएंगे, गेट इट करेंगे, अलाउ करेंगे, फिर से अलाउ करेंगे। जितना भी अलाउ मांगेगा आपको अलाउ देते जाना है। ठीक है, अब यहाँ पे इस तरह से होने लगेगा। अब क्या करना है, ध्यान से देखिए, थोड़ा सा वेट करेंगे हम लोग, थोड़ा सा वेट करेंगे। ठीक है, अब क्या करेंगे, यहाँ देखिए सबसे ऊपर में आपको लिखा हुआ है डी सेलेक्ट ऑल, इस पर हम लोग को टैप कर देना है। तो यहाँ पर जो भी सिलेक्ट है वो अनसेलेक्ट हो जाएगा सब। उसके बाद यहाँ ऐप्स लिखा है, इस पर हम टैप करेंगे। यहाँ सबसे ऊपर में आपको दिखाएगा एक्टिविटी लॉन्चर ऐप, इसको हम लोग को टिक कर लेना है। उसके बाद ओके करना है, उसके बाद नेक्स्ट करना है। अब इस फ़ोन का लॉक खोल लेंगे। चलिए यहाँ लॉक पे टिक कर दिए और लॉक खोल दिए। अब यहाँ पर स्टार्ट क्लॉइंग पे टैप करेंगे तो ये एप्लीकेशन जो है इस फ़ोन में आ जाएगा। यहाँ गेट इट करेंगे, यहाँ अलाउ करेंगे। ठीक है, अब एक्टिविटी लॉन्चर ऐप इस फ़ोन में आ गया है। अब यहाँ पे देखिए डाउनलोड भी हो गया इस फ़ोन में। अब क्या करेंगे, यहाँ ऊपर में आपको एक आइकॉन दिख रहा है टाइम वाला, इस पर हम लोग टैप कर देंगे। अब क्या करेंगे, यहाँ नीचे डन पे टैप नहीं करना है। यहाँ देखिए ऊपर में ऐप्स लिखा है, इस पर टैप करेंगे। और यहाँ एक्टिविटी लॉन्चर ऐप दिखा रहा है। अब यहाँ ओपन लिखा है, इस पर टैप कर देंगे। उसके बाद यहाँ ओके पे टैप कर देंगे। ठीक है, तो ये यहाँ पर ये लोडिंग होने लगेगा। अब क्या करेंगे, अब हम लोग इजी टच को यहाँ से साइड से स्लाइड करके निकालेंगे, इस पर टैप करेंगे। अब यहाँ पे देखिए इजी शेयर सेटिंग लिखा हुआ है। ठीक है, आपको यहाँ इजी शेयर सेटिंग पे टैप करना है। चलिए टैप कर लेते हैं इजी शेयर सेटिंग पे। तो यहाँ पे इस तरह से खुल जाएगा। यहाँ लिखा हुआ है कस्टमाइज मेनू, इस पर टैप कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर ऐड है, इस पर टैप करेंगे। अब यहाँ सबसे ऊपर में एक्टिविटी लॉन्चर ऐप दिख रहा है, इसे हम लोग टिक कर देंगे बस, और आपको कुछ नहीं करना है। एक बार बैक आ जाएंगे और एक बार बैक आएंगे और एक बार।
और एक बार बैक आएंगे, ठीक है। अब यहाँ इजी टच का ऑप्शन को खोल लेंगे, इस पर टैप करेंगे। देखिए यहाँ लास्ट में आपको एक्टिविटी लॉन्चर ऐप दिखा रहा है, इस पर हमको टैप करना है, ठीक है। तो यहाँ पर एक्टिविटी लॉन्चर ऐप पहले से खुला हुआ है, तो यहाँ बाहर में टैप कर देंगे। अब क्या करेंगे, यहाँ एक्टिविटी लॉन्चर ऐप खुल चुका है। अब हम यहाँ स्लाइड करके नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको दिखेगा Android सेटअप, इस पर हम लोग टैप करेंगे। उसके बाद यहाँ पर स्लाइड करके नीचे आएंगे, यहाँ देखिए सबके सामने में सेटिंग का आइकन बना है, देख सकते हैं सबके सामने में सेटिंग का आइकन बना है, पर एक के सामने में नहीं बना है। इसी पे हम लोग को टैप करना है। चलिए टैप कर देते हैं। जैसे टैप करेंगे यहाँ पर एक्टिविटी लॉन्चर ऐप फेल्ड हो जाएगा, पर आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब हम लोग क्या करना है, ईजी टच का ऑप्शन को बाहर निकालना है, इस पर टैप करना है और यहाँ एक्टिविटी लॉन्चर ऐप पे टैप करेंगे तो यहाँ पर फिर से एक्टिविटी लॉन्चर ऐप खुल जाएगा। अब क्या करेंगे, यहाँ पर स्लाइड करके नीचे आएंगे, थोड़ा और नीचे आएंगे, इसके भी नीचे आएंगे, थोड़ा सा और नीचे आएंगे, और नीचे आएंगे, थोड़ा सा और, बस। यहाँ पे देखिए आपको दो ठो Android सेटअप दिखेगा, दोनों में से नीचे वाले पे टैप करना है। चलिए नीचे वाले Android सेटअप पे टैप कर दिए। जैसे टैप किए यहाँ फिर से हम लोग का एक्टिविटी लॉन्चर ऐप फेल्ड हो गया है। तो हमें क्या करना है, पहले यहाँ पे टैप करेंगे, फिर से यहाँ इजी टच का ऑप्शन को बाहर निकालेंगे, फिर से इस पर हम लोग टैप करेंगे और फिर से यहाँ एक्टिविटी लॉन्चर ऐप है, इस पर टैप करेंगे तो यहाँ फिर से एक्टिविटी लॉन्चर ऐप खुल जाएगा। अब क्या करेंगे, स्लाइड करके ऊपर आएंगे, ठीक है, फिर से वहीं आ गए। अब यहाँ पे देखिए सबके सामने में सेटिंग का आइकन दिख रहा है, एक के सामने में नहीं दिख रहा। तो इस वाले ऑप्शन पे हम लोग पहले टैप किए थे तो ये नहीं खुला था, पर हम लोग यहाँ फिर से एक बार टैप करेंगे तो ये खुल जाएगा। देखिए टैप कर दिए तो इस बार खुल चुका है। अब हम लोग यहाँ स्टार्ट पे टैप करेंगे, यहाँ थोड़ा सा वेट करेंगे, यहाँ नीचे स्किप दिख रहा है, इस पर टैप कर देंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे, यहाँ नेक्स्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ भी नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पैटर्न लॉक मांग रहा है, पर हम लोग को पैटर्न लॉक नहीं डालना है। यहाँ देखिए नीचे में लिखा है use my Google account insta, इस पर हम टैप कर देंगे। अब यहाँ पे इस तरह से खुल जाएगा। अब हम लोग को यहाँ से आगे नहीं बढ़ना है, हम लोग को यहीं पे रुकना है। अब हम लोग अपने दूसरे फ़ोन में आ जाएंगे। यहाँ इस फ़ोन का लॉक को पहले ओपन कर लेते हैं, ठीक है। अब होम की दबाएंगे यहाँ पर। अब हम लोग यहाँ आ जाएंगे Google सर्च में, यहाँ ऊपर में Google सर्च है, इस पर टैप करेंगे। अब Google सर्च का माइक पे टैप करेंगे और बोलेंगे setup my device, setup my device बोले, यहाँ पे इस तरह से आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले यहाँ नेक्स्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ भी नेक्स्ट करेंगे, यहाँ भी नेक्स्ट करेंगे। अब ये दोनों फ़ोन एक दूसरे से कनेक्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे तो यहाँ पर देखिए दोनों फ़ोन कनेक्ट हो गया। यहाँ लिखा हुआ है कॉपी योर न्यू डिवाइस, तो कॉपी पे टैप कर देंगे। उसके बाद इस फ़ोन का लॉक को एक बार ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। अब क्या होगा, अब हमारे फ़ोन का ऑल डिवाइस का Account जो है हमारे न्यू डिवाइस में ऑटोमेटिक लॉगिन हो जाएगा, मतलब कॉपी हो जाएगा। देखिए कॉपी हो चुका है। यहाँ थोड़ा सा वेट करेंगे।
थोड़ा सा वेट करेंगे। हमारे ओल्ड डिवाइस का Account जो है हमारे न्यू डिवाइस में लॉगिन हो रहा है। थोड़ा सा यहाँ पर समय लगता है, हम लोग वेट करेंगे। ठीक है, हो रहा है, होने दे। यहाँ थोड़ा समय लगेगा दोस्तों, हम लोग वेट करेंगे। तो आपको मेरा वीडियो देखने में कैसा लग रहा है कमेंट्स में टाइप करके ज़रूर बताइएगा। थोड़ी देर के बाद यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा। अब क्या करेंगे, यहाँ सभी बॉक्स पे अनटिक करेंगे, सिर्फ एक को छोड़ देंगे। ठीक है, तो लाइन से पहले सबको अनटिक करते हैं। यहाँ सिर्फ एक को छोड़ देना है, डिवाइस सेटिंग को। ठीक है, अब कॉपी कर देंगे। यहाँ थोड़ा सा वेट करेंगे, थोड़ा वेट करेंगे। ठीक है, अब यहाँ एक्सेप्ट पे टैप करेंगे, यहाँ स्किप करेंगे, यहाँ भी स्किप करेंगे, यहाँ भी स्किप करेंगे और यहाँ भी स्किप करेंगे। तो फ्रेंड हमारा फ़ोन लगभग ओपन हो चुका है, बस स्टेप को फॉलो करना है या नो थैंक्स करेंगे। अब यहाँ पर इस तरह से कॉपी होने लगेगा, तो यहाँ पर कॉपी नहीं करना है, यहाँ स्टॉप कॉपी लिखा है इस पर टैप कर देंगे और स्टॉप कॉपी पे टैप कर देंगे। अब यहाँ डन पे टैप कर देंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे। तो फ्रेंड इतना करने के बाद हमारे फ़ोन का जो लॉक जो है वो हंड्रेड परसेंट unlock हो जाएगा। तो देख सकते हैं हमारा मोबाइल खुल चुका है, इसमें से FRP lock हट चुका है। तो फ्रेंड आपको मेरा वीडियो देखने में कैसा लग रहा है कमेंट्स में टाइप करके जरूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। अब हम लोग यहाँ दूसरे डिवाइस में आ जाएंगे, इसके सेटिंग में आ जाएंगे। सेटिंग में यहाँ पर Account सेटिंग में आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ Google में टैप करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे जो जीमेल आईडी है इस फ़ोन में भी आ चुका है, आपको मैं दिखा दे रहा हूँ। यहाँ इस फ़ोन के सेटिंग में हम लोग चले जाएंगे, इसके भी Account सेटिंग में चले जाएंगे। देखिए यहाँ Account है, इस पर टैप करेंगे तो देख सकते हैं इस फ़ोन में जो Account है इस फ़ोन से कॉपी हुआ है। अब क्या करेंगे, इस Account पे हम लोग टैप करेंगे और इसे remove कर देंगे। उसके बाद remove Account पे टैप करके इसे remove कर देंगे। ठीक है, remove हो गया। अब आपको बैक आ जाना है। अब आपको इस फ़ोन में और कुछ भी नहीं करना है, आपका फ़ोन खुल चुका है। तो फ्रेंड आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में टाइप करके जरूर बताएं और जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। Thank you.